हाँ जी, राम राम, नमस्कार आप सभी को। RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का पुनः हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे लोक देवियों का ये पार्ट टू आपके लिए रहने वाला है और आप सभी को पता है कि डेली रात को नौ बजे हमारी ये क्लास होती है, कभी पंद्रह मिनट थोड़ी बहुत लेट हो सकती है। शानदार जानदार ये क्लास होने वाली दोस्तों, गजब की क्लास होगी और यहाँ से आपको एग्जाम में दो सवाल अवश्य देखने को मिलेंगे। ओके ठीक है, तो शुरू करें आज की क्लास को। और आज का पहला सवाल मैं आपकी स्क्रीन पर देने वाला हूं, लेकिन एक बात और दोस्तों, BSTC का कंप्लीट निःशुल्क कोर्स पीडीएफ कोर्स है, ये आपको फ्री में दिया जा रहा है, फ्री में डाउनलोड करिएगा। और टेलीग्राम को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। गूगल की वेबसाइट ये है RAJASTHAN CLASSES ओनली, है ना। और Rajasthan 360 आपका अपना एप्लीकेशन है और Whatsapp Group लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और आरएएस के मॉडल पेपर मैंने आपको बताया जल्द ही शुरू करने की आ, हम कवायद में है, तो बिल्कुल जो है हो जाएगा शुरू जल्दी। चलिए शुरू करें आज की क्लास को बिना किसी समय गंवाए। देखो, मेवाड़ का खजुराहो किससे कहा जाता है? तो मेवाड़ का खजुराहो दोस्तों जगत अंबिका माता को कहा जाता है, है ना। जगत अंबिका माता, देखो अंबिका माता का मंदिर है और है कहाँ पे? जगत में है, इसीलिए इसका पूरा नाम जगत अंबिका माता कहा जाता है। ठीक है, समझ रहे हैं। तो ये उदयपुर में है दोस्तों, याद रखना। और महामारू शैली में निर्मित है, याद रखना, महामारू शैली में। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? देखो, शीतला माता को अद्रेश्वरी माता कहा जाता है, यही गलत है दोस्तों। ठीक है, क्योंकि हम लोग पढ़ते हैं कि अद्रेश्वरी माता जो है ये सुंधा माता को कहा जाता है, सुंधा देवी को कहा जाता है अद्रेश्वरी माता, और सुंधा देवी जो है वो चामुंडा माता का ही स्वरूप है, ये तो आप सबको पता है। आशापुरी माता को महोदरी या महोदरी माता कहते हैं, तनोट माता को थार की वैष्णो देवी कहते हैं, राठासण माता को राष्ट्र श्रेणी कहा जाता है। बिल्कुल सही बात है दोस्तों। और अगला सवाल है कि निम्न में से सही युग्म नहीं है। एक बार फिर से, भद्रकाली माता कहाँ पे है? बोले सर जयपुर में है। अच्छा ऐसी बात है क्या? हाँ, तो दधिमती माता की जब बात करें तो नागौर में दे रखा है दोस्तों, क्या ये सही है? देखो भद्रकाली माता जयपुर में नहीं है साहब, सीधी बात है, हनुमानगढ़ में है भद्रकाली माता का मंदिर, हनुमानगढ़ में। तो फिर ऑप्शन ए ही गलत हो गया। अब दधिमती माता नागौर सही है, छींक माता जयपुर सही है और त्रिपुर सुंदरी सही है बांसवाड़ा। एक छींछ माता है दोस्तों, एक छींछ माता जो है ना ये कहाँ पे? ये बांसवाड़ा में, ये याद रखना, कई बार एग्जाम में ऐसे सवाल कंफ्यूजन वाले होते हैं। ठीक है, और हाँ, यहाँ पे नवरात्रों में मेले भी आयोजित होते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, भोपों की कुलदेवी का मंदिर कहाँ पर है? देखिए दोस्तों, भोपों की कुलदेवी किसे कहा जाता है? पहले पहले तो हमें वो पता होना चाहिए कि भोपों की देवी जो कहा जाता है वो कहा जाता है विरात्रा माता को। ठीक है, विरात्रा माता, विरात्रा माता का मंदिर, विरात्रा माता का मंदिर कहाँ पे? बाड़मेर। बाड़मेर के कहाँ पर है? चौहटन में है। चलिए ऑप्शन ए आप सभी का सही आंसर होगा। यहाँ पे नारियल की ज्योत दोस्तों होती है, नारियल की ज्योत, ठीक है, ओके सर, क्लियर है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है देवी प्रतिमा स्वरूप ठाला जो होता है ना, ये कहाँ पर पहना जाता है, शरीर के कौन से अंग में पहना जाता है? तो प्यारे दोस्तों ऑप्शन बी आपका लॉक हो जाएगा, गले में पहना जाता है। ठाले जो बनाए जाते हैं ये देवी स्वरूप ठाले बनाए जाते हैं, देवी प्रतिमा टाइप ही, तो ये ठाले पहने जाते हैं यहाँ पे गले में, ठीक है, ओके। और बाकी जो है आ, आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल है कि राजस्थान की वैष्णो देवी किसे कहा जाता है? राजस्थान की वैष्णो देवी अर्बुदा माता को कहा जाता है दोस्तों, जिन्हें अधर देवी भी कहा जाता है, अधर देवी ऊंचाई पर होने के कारण। और दोस्तों याद रखना ये माता का मंदिर कहाँ पर है? बोले सर सिरोही में है, याद रखेंगे। राजेश्वरी माता नहीं होगा, तनोट माता थार की वैष्णो देवी कहा जाता है, तो जगत अंबिका माता को मेवाड़ की वैष्णो देवी कहा जाता है। अगला सवाल है थार की वैष्णो देवी किसे कहा जाता है? ये लो साहब सवाल आ गया, एग्जाम में सवाल आ सकता है। तनोट माता को कहा जाता है दोस्तों, तनोट माता, ठीक है। तो इनमें से कोई नहीं होगा राइट आंसर। बीएसएफ के जवानों की देवी, बीएसएफ के जवानों की कुल देवी माना जाता है दोस्तों। ऑप्शन डी आप सभी का लॉक आंसर हो जाएगा। हालांकि तेवड़े राय भी इन्हीं का स्वरूप है, एग्जाम में इस प्रकार से सवाल आ जाए दोस्तों और यहाँ पे ऑप्शन फुल आ जाए, इनमें से कोई नहीं वाले में भी फुल आ जाए, कोई दूसरा ऑप्शन आ जाए, ठीक है, तो तेवड़े राय भी इन्हीं का स्वरूप है तनोट माता का, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगला सवाल है किस देवी के पीठ का श्रृंगार होता है बताइए। तो सीधी सी बात है कि भाई ब्राह्मणी माता का जो बारह में है, सोरसेन में जिनका मंदिर है, आ, उन माता जी के पीठ की पूजा होती है, है ना, ओके सर। और अंता के सोरसेन में है, पीठ की पूजा होती है। माघ शुक्ल सप्तमी को यहाँ पे मेला आयोजित होता है, माघ शुक्ल सप्तमी को। अगला सवाल है सेन नाई जाति की कुलदेवी कौन सी है? नाई जाति की कुलदेवी कौन सी है? तो दोस्तों याद रखना ये राजगढ़, यहाँ पे आप सभी का राइट आंसर होगा। राजगढ़ कहाँ पे है? सरिस्का में ही आता है। और यहाँ पे राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए आप सभी का लॉक हो जाएगा। इंपॉर्टेंट सवाल है, नाई जाति की कुलदेवी नारायणी माता है दोस्तों। अगला सवाल, त्रिपुर सुंदरी मंदिर पर मेला भरा जाता है, कब भरा जाता है? त्रिपुर सुंदरी माता दोस्तों मंदिर कहाँ पे? बांसवाड़ा तलवाड़ा में है ना, तलवाड़ा बांसवाड़ा में मंदिर है। और यहाँ पे हम बात करें तो नवरात्रा में मेला भरता है। अश्विन और चैत्र दोनों महीनों में मेला आयोजित होता है, यानी कि एक साल में, एक वर्ष में दो बार मेले आयोजित होता है। बरवा डूंगरी की तलहटी में बना माता जी का मंदिर कौन सा है? या फिर यूँ कह लीजिएगा कि बरवा डूंगरी की तलहटी के समीप कौन सी देवी का मंदिर है? तो दोस्तों याद रखना नारायणी माता का मंदिर है, है ना। और नारायणी माता के बात करें तो नाई जाति की कुलदेवी है, नाई जाति की कुलदेवी। और दूसरी बात मैं आपसे बात करूं तो गुर्जर प्रतिहार कालीन मंदिर है, गुर्जर प्रतिहार कालीन ये मंदिर है, याद रखना, इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों। अगला सवाल देखिए कि लटियाल माता का मंदिर कहाँ अवस्थित है, बताइए। लटियाल माता का मंदिर कहाँ अवस्थित है ये आपको बताना है। तो ये आपके फलोदी में है और फलोदी आपके अभी जोधपुर में पड़ता है, लेकिन अभी फलोदी जो है ना अभी वर्तमान में जिला भी घोषित हो चुका है, तो ये भी आपको याद रखना है। और इस माता को, लटियाल माता को खेजड़ी बेरी राय भवानी, खेजड़ी बेरी राय भवानी माता भी कहा जाता है। ये भी इम्पोर्टेंट सवाल है एक। अगला सवाल है देखिए कि जालोर के सोनगरा चौहानों की कुल देवी कौन सी है। जालोर के सोनगरा चौहानों की कुल देवी की बात करें तो ये आशापुरी माता है दोस्तों। आशापुरी माता को आप मोदरा माता भी कहा ज-, कह सकते हैं। जालोर के मोदरा, अ, कला में इनका मंदिर है दोस्तों, याद रखना, मोदरा गांव में मोदरी माता भी कहा जाता है इसीलिए। अगला सवाल है आवड़ माता जैसलमेर का अन्य नाम नहीं है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं हिंगलाज माता है, तेमड़ाई माता है, है ना, ये स्वांग्या माता है, लेकिन आवरी माता नहीं है। <clears throat> आवरी माता जो है नहीं है। तो ये कहाँ पर है दोस्तों, याद रखना, आवरी माता का मंदिर चित्तौड़गढ़ में, कहाँ पे? चित्तौड़गढ़ में है, याद रखिएगा। बाकी तीनों के तीनों कहाँ पे है? जैसलमेर में, ठीक है। तो ये सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, <clears throat> आइए अगला सवाल है अर्बुदा माता से संबंधित असंगत क्या है। देखिए दोस्तों, अर्बुदा माता से संबंधित असंगत क्या है। मेला चैत्र आश्विन सप्तमी को भरा जाता है, कोई दिक्कत है क्या? बिल्कुल सर दिक्कत है। चैत्र और, अ, अश्विन दोनों महीने की पूर्णिमा को मेला भरा जाता है अर्बुदा माता का, न कि कोई नवरात्रों में। तो ये पहला ही असंगत था। इनका अन्य नाम अधर देवी है, ऊंचाई होने के कारण मंदिर इनका माउंट आबू में है, उपरोक्त सभी गलत, आ, वैसे होना ही नहीं है। तो ऑप्शन ए जो है हमारा असत्य था, असंगत था, इसीलिए हमने ऑप्शन ए को चुना। लेकिन ये भी हमने राइट करा कि भाई ये पूर्णिमा को मेले आयोजित होते हैं दोनों महीनों के। तो देखिए नेक्स्ट सवाल है कि दाधीच ब्राह्मणों की कुलदेवी जो है इनका मंदिर कहाँ पर है दोस्तों? आप सभी को पता होना चाहिए दाधीच ब्राह्मणों की कुलदेवी का मंदिर तो गोठ मांगलोद में है दोस्तों, जो कि नागौर में है। कहाँ पे है? गोठ मांगलोद नागौर में है। यहाँ पे आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। और अगला सवाल देखिए कि निम्न में से गलत युग्म कौन सा है। बेहतरीन सवाल है दोस्तों, क्या होगा राइट आंसर? बहुत अच्छा सवाल है। निम्न में से गलत युग्म कौन सा है?
हाँ, चौथ माता बिल्कुल सवाई माधोपुर है, बदाना माता बिल्कुल जो है कोटा देर का है, घेवर माता राजसमंद देर का है, पीपाड़ माता उदयपुर देर का है। तो इनमें से राइट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन डी होगा। पीपाड़ माता जो है वो जोधपुर में है दोस्तों। कहाँ पे है? जोधपुर में। ठीक है, ऑप्शन डी आप सभी का लॉक हो जाएगा, बाकी सारे के सारे सत्य है। परमार शासकों की कुलदेवी कौन सी है इनमें से? इनमें से परमार शासकों की कुलदेवी के बारे में पूछा जा रहा है दोस्तों, तो अर्बुदेश्वरी माता को लॉक करेंगे, यानी ऑप्शन बी आप सभी का सही आंसर होगा। और अर्बुदेश्वरी माता जो है ना दोस्तों, ये कहाँ पे मंदिर है? और सिरोही में इनका मंदिर है, याद रखना कहाँ पे है, सिरोही में इनका मंदिर है। अगला सवाल देखिएगा, अगला सवाल है इनमें से किस देवी की पूजा जालोर क्षेत्र में नहीं होती? इनमें से किस देवी की पूजा जो है जालोर क्षेत्र में नहीं होती? तो यहाँ पे राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा कृष्णाई माता। क्या होगा? कृष्णाई माता को लॉक करेंगे दोस्तों। जालोर में इनकी पूजा नहीं होती। सुंदा माता जालोर की देवी है, पूज पूजनी जाने वाली देवी है। क्षेमकारी माता जालोर में पूजी जाने वाली देवी है और मोदरा माता का मंदिर भी जालोर में है। तो कृष्णाई माता जो है आप सभी का सही आंसर होगा फिलहाल के लिए। और नेक्स्ट सवाल आपकी स्क्रीन पर है। नेक्स्ट सवाल है कि ओसिया मंदिर स्थान का प्राचीन नाम क्या था? ओसिया मंदिर स्थान का प्राचीन नाम जो था वो क्या था? तो यहाँ पे आप सभी का जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन बी, उपकेश पटन को आ, उपकेश पटन को अभी वर्तमान में हम ओसिया कहते हैं स्थान, इससे पहले पहले जो है उपकेश पटन कहा जाता था। यहाँ पे महिषासुर महिषासुर मर्दानी मर्दिनी सॉरी महिषासुर मर्दिनी की प्रतिमा है, निर्माण उपल देव परमार ने करवाया था, ऐसी जानकारी हमें मिलती है। ओसिया में सूर्य मंदिर भी है, जिसे राजस्थान का ब्लैक पैगोडा कहा जाता है। ब्लैक पैगोडा किसे कहा जाता है? ओसिया को कहा जाता है, ठीक है, इसीलिए। अगला सवाल है, या फिर राजस्थान का कोणार्क भी कहा जाता है। निम्न में से सही विकल्प नहीं है। चामुंडा माता अजमेर में मंदिर है, बिल्कुल दोस्तों। सीता माता का जो मंदिर है ये प्रतापगढ़ में है। चींच माता जयपुर में नहीं है। अभी हमने क्या बात करी थी दोस्तों इसी क्लास में, छींक माता का मंदिर कहाँ पर है? जयपुर में है। तो चींच माता का मंदिर कहाँ पर है? हमने पढ़ा कि बांसवाड़ा में है, ठीक है। तो ये दोनों डिफरेंट आपको याद रखना है। गायत्री माता का मंदिर अजमेर में है, सावित्री माता का मंदिर भी अजमेर में है। तो ये कहाँ पे है दोनों, सावित्री माता और गायत्री माता, ये दोनों पहाड़ियों की चोटी पर है, आमने सामने है और बीच में ब्रह्मा जी का मंदिर है। तो ये पुष्कर में है दोस्तों, आप सबको पता होना चाहिए। अगला सवाल है, उदयपुर जिले की लोकप्रिय देवी कौन सी है? उदयपुर जिले की लोकप्रिय जो उदयपुर जिले की लोक देवी जो है ना वो कौन सी है?
तो आप सभी का जो राइट आंसर होगा वो होगा जगदम्बिका माता, बाण माता, उठाला माता, सारे के सारे मंदिर यहीं पे है, उपरोक्त सभी लॉक होगा। और यहाँ पे राठासन माता भी है, राठासन माता का मंदिर भी है दोस्तों, याद रखना। एक इम्पोर्टेंट सा सवाल है। अगला सवाल है, गुर्जर प्रतिहार राजवंश की कुल देवी कौन सी है? गुर्जर प्रतिहार राजवंश की कुल देवी की बात करें तो दोस्तों राइट आंसर चामुंडा माता होगा। ये गुर्जर प्रतिहारों के समय चामुंडा माता की यहाँ पे स्थापना की गई थी जयपुर, जोधपुर में, मंडोर में, आप सबको बताएं मंडोर में भी प्राचीन मंदिर है यहाँ पे। अगला सवाल है, आउवा के ठाकुरों की कुलदेवी है। आउवा के ठाकुरों की कुलदेवी दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है, जिन्हें हम कह सकते हैं चंपावतों की कुलदेवी भी कह सकते हैं आप लोग। तो ये एक इम्पोर्टेंट सवाल है। अठारह सौ सत्तावन के क्रांति की देवी, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की देवी भी कहा जाता है, क्रांति की देवी भी कहा जाता है सुगाली माता। चौपन हाथ वाली देवी है ना, दस सिर वाली देवी इन्हें ही कहा जाता है दोस्तों, याद रखना, इंपॉर्टेंट सवाल है, काफ़ी बड़ी प्रतिमा थी इनकी। आ, अगला सवाल है कि निम्न में से सही नहीं है, निम्न में से सही नहीं है। भद्रकाली माता का मंदिर हनुमानगढ़ में दोस्तों नहीं है, या हनुमान सॉरी हनुमानगढ़ में ही है, अभी हमने बात करी। सावित्री माता पुष्कर में, बड़ली माता चित्तौड़ में, आमजा या आमज देवी माता जो है चित्तौड़ में नहीं है, ये राजसमंद में है दोस्तों। कहाँ पे? राजसमंद में है। इंपॉर्टेंट सवाल था। और भीलों की प्रसिद्ध देवी माना जाता है, भीलों की प्रसिद्ध देवी माना जाता है इनको, ठीक है दोस्तों। और अगला सवाल देखिए पूछा क्या जा रहा है, सीता माता का मेला भरा जाता है, सीता माता का मेला भरा जाता है। तो यहाँ पे आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ज्येष्ठ अमावस्या। ज्येष्ठ अमावस्या को भरा जाता है आ, आ, जो है सीता माता का मेला दोस्तों, याद रखना। पौराणिक धार्मिक आस्था से जुड़ा हुआ है, सीता माता अभ्यारण्य में ये है। और लव कुश वाटिका भी यहीं पर है दोस्तों, सॉरी झरने। सीता माता का मेला भरा जाता है दोस्तों, ज्येष्ठ अमावस्या को भरा जाता है, याद रखना। और अगला सवाल, और कहाँ पे भरता है ये तो हम बात कर चुके हैं। अगला सवाल है कि वाल्मीकि गुफा और आश्रम किस मंदिर के समीप है? वाल्मीकि गुफा व आश्रम जो है किस मंदिर के समीप है? यहाँ पे लव कुश नामक, लव व कुश नामक ठंडे और गर्म झरने भी है दोस्तों, मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी, ठीक है। और ये सीता माता मंदिर के पास में है। नेक्स्ट सवाल देखिएगा कि भरतपुर जाट वंश की कुलदेवी थी, इनमें से देखिए दोस्तों कौन सी माता जो है भरतपुर जाट वंश की, भरतपुर के जाट वंश की कुलदेवी थी? तो यहाँ पे राइट आंसर आप सभी का होगा राजेश्वरी माता, है ना। और हम बात करें तो मंदिर भी है वहाँ पे, खिरनी घाट के पास में मंदिर है, खिरनी घाट के पास में, ठीक है। अगला सवाल देखिए कि जोधपुर राठौड़ों की कुलदेवी आराध्य देवी है।
तो जोधपुर राठौड़ों की कुल देवी आराध्य देवी है दोस्तों, इनमें से राइट आंसर आप सभी का क्या होगा जल्दी से बता दीजिएगा। देखो नागणेची माता, चामुंडा माता। जोधपुर राठौड़ों की कुलदेवी जो है वो नागणेची माता है, आराध्य देवी चामुंडा माता है। राठौड़ों की बात हो रही है। जब प्रतिहारों की बात करें तो प्रतिहारों की कुल देवी की बात करें, करी जाए कुल देवी की, प्रतिहारों की कुल देवी की बात करी जाए तो चामुंडा माता है, ठीक है, ये याद रखना आप लोग। अगला सवाल है, ओसवाल जाति की कुल देवी है। देखिए ओसवाल जाति की कुलदेवी है सच्चाई माता है क्या? बिल्कुल सर, सच्चाई माता हो जाएगा। कहाँ पे मंदिर है? ओसिया में मंदिर है। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट सवाल है आपके सामने। और ओसिया में स्थित मंदिर काफ़ी प्राचीन है, यानी मैं कहूँ तो परमारकालीन मंदिर है, ठीक है। और यहाँ पे प्रतिहारकालीन मंदिर भी है अब बने हुए हैं। अगला सवाल है, जल देवी का मंदिर कहाँ पर अवस्थित है? देखिए दोस्तों, जल देवी का मंदिर कहाँ पर है? बावड़ी गाँव में स्थित है, ठीक है, बावड़ी गांव में स्थित है। चैत्र पूर्णिमा को यहाँ पे मेला भरा जाता है। ऑप्शन बी आप सभी का लॉक हो जाएगा। टोंक में है ये बावड़ी गांव जल देवी का मंदिर। खंगारोतों की कुलदेवी है। देखिएगा खंगारोतों की कुलदेवी है, ऑप्शन बी को लॉक करेंगे दोस्तों, ज्वाला माता को लॉक करेंगे, ज्वाला माता, ठीक है, ओके सर, ज्वाला माता हो जाएगा। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। देखो ज्वाला माता को खंगारोतों की कुलदेवी कहते हैं, तो मंदिर कहाँ पर है? जोबनेर में मंदिर है, ठीक है। और शारदीय नवरात्र में यहाँ पे मेला भी आयोजित होता है। झुंझुनू के खंडेल वालों की कुलदेवी है। झुंझुनू के खंडेल वालों की कुलदेवी है, कौन सी कुलदेवी है दोस्तों? वो है सीकराय माता। ऑप्शन ए आप सभी का लॉक हो जाएगा। और शंकराय माता भी कहा जाता है इनको। और अगला सवाल है, कंजर जाति की कुलदेवी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? कंजर जाति की कुलदेवी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन सी होगा, सवाई माधोपुर में है। और सवाई माधोपुर में कहाँ पर है? चौथ माता जिनका नाम है, जो चौथ का बरवाड़ा में स्थित है दोस्तों। और ये आपका आखिरी सवाल जिसका आंसर जल्दी से बता दीजिएगा क्या होगा कि चौहानों की कुलदेवी आराध्य देवी है। चौहानों की कुलदेवी और आराध्य देवी है। कुलदेवी कौन सी, आराध्य कौन सी है? तो दोस्तों कुलदेवी जो है वो शाकंभरी माता है, आराध्य देवी है जो जीर्ण माता है। तो ऑप्शन ए आपका लॉक हो जाएगा, बिल्कुल, है ना। अगला सवाल है, राजसमंद की पाल का पहला पत्थर किस देवी के हाथों से रखवाया गया था और अब वो देवी रूपी में पूजे जाते हैं, वो है घेवर माता दोस्तों। ऑप्शन डी आपका लॉक हो जाएगा, ठीक है। और एक सवाल जो मैं आपको देने वाला हूँ, इसका आंसर मैं बता ही देता हूँ, इनमें से किस माता का मंदिर रत्नागिरी पहाड़ी पर बना हुआ है? तो ऑप्शन बी दोस्तों लॉक हो जाएगा, सावित्री माता को लॉक करेंगे, है ना। प्रजापिता ब्रह्मा की पत्नी का मंदिर है ये। शुक्ल पक्ष भाद्रपद में यहाँ पे मेला आयोजित होता है, याद रखना। और ये जो है इसका आंसर आपको देना है बाहर के कमेंट सेक्शन में दोस्तों कि कौन सी लोक देवी जिसकी आरती पूरे देश में सुप्रसिद्ध है। आंसर बताइए दोस्तों कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन भर देना है और क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है।
जब तक शेयर नहीं करेंगे तब तक मेरी रेगुलरिटी जो है दोस्तों नहीं आ पाएगी और ना ही उतना जो है मुझे लगेगा कि भाई हाँ। तो देखो बात ऐसी है कि आप लोग जितना शेयर करेंगे, जितना हमें सपोर्ट दिखाएंगे, तो आप क्या ही कहें आपको, है ना। तो जल्दी से जल्दी दोस्तों बताइए आप कि इसका आंसर क्या है, और बाकी कोई भी होगा वो हम अगली क्लास में बात करेंगे। लोक देवियों के सवाल कुछ है पाँच सात सवाल, वो लोक देवता टॉपिक में कर लेंगे। तो आ, अगला टॉपिक आपका लोक देवता रहेगा। आर एस के मॉडल पेपर प्रैक्टिस सेट जल्दी शुरू करेंगे। टेलीग्राम का, गूगल वेबसाइट का और प्ले स्टोर का सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ज़रूर से ज़रूर जो है आप डिस्क्रिप्शन में देख के ज्वाइन कर सकते हैं और BSTC का कंप्लीट कोर्स भी आप दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम, राधे राधे।